नमस्कार में बॉबी जाय में आप सबी कस्वागत आईए देख दें आज की बड़ी खबर साथभी निरंजन जोती ने किया जन संपर्ग बोली आप दोबारा चुन रहे हैं प्रधान मत्री पारा नसी पनारा सांसत्य सीट से दोबारा चुनाव लड़ रहे हैं प्रधान मत्री नरेंद मुदी के पक्ष में बोत मांगने आई बीजेपी की स्टार प्रचार साथभी निरंजन जोती रवीबार को पुराना राम नंगर शेत्र में जन संपर्ग किया इस संदर में वहर लोगों के घर घर पहुँची उन्होंने कारेकरताओं के साथ बैठक की पोली की इस बार आप दोबारा प्रधान मत्री चुन रहे हैं लिहाजा आधिक से अधिक संख्या में वोटी करें उन्होंने भाषपा नेथा विग्रम सींग के घर कारेकरताओं के साथ बैठक की इस संदर्ग में वहार लोगों के घरघर पहुची उन्होंने कारेकरता के साथ बैठक की बोली कि इस बार आप दोबारा प्रधान मत्री चुन रहे हैं लिहाजा आधिक से आधिक संक्यामी बैठक में प्रमुकरूप से भाजपा के जिला मंत्री सतिंद्र पिंटू, नंदनलाल, चववान, अनिल सिंग, संजय सिंग, अजय सिंग, पाशस, संतोर्ष, शर्मा, डॉक्तर, आरके सिंग, अजय प्रताप सिंग, हर्स सिंग, उसुमलता, नीरा, गीता, सुमन, संजय, मनिश, बबलू, अशोक, अनुपम, राजकुमार आधि हर राजणितिक पार्टी के निता अपने बयानों से चर्चा में बने हुए है, इस चर्चाओं के बाद फिर दुल पकड़ा हुआ है, यू कि तमिल नाडू में चुनाप्रचार के दोरान, बॉलीगुड अभी निता, कमल हासन द्वाला दिये गए एक बयान ने राजणित कमल के इस बयान के भाजपा रास्टिय महासचीव तमिल नाडू भाजपा प्रभारी मुलीधर राव ने कहा कि वो अपना दिमाग संतुलन खो बैठे, एक कार्यक्रम में शिर्कत करने प्रधानमंती नरेंद मुदी के सांसतिय शित्र बनारस पहुँचे मुलीधर ने कमल ह पर जमकर हमला बोला, साथी विपक्ष पर भी खटास किया, मुलीधर राव ने कमल के बयान पर कहा कि वो पागल हो गये हैं, आतनवादी के नाम पर भारत में संपुर्न चाति को प्रवेश्च को अंगनित करना बुद्धिमानी नहीं है, यहां देश हीत में भी नहीं है, सभी मजहब के बारे में हमारी मान्यता है कि सांती और स्वहार के लिए काम करें, गलत विवेश्चना उनके दिमाग की उपज है, बीजेपी के रास्टे प्रवाता नलीन कौहली ने बीसड़क पर जगर रहे युवक युवती को समझाया लोगों से बोले आप लोगों को स सुलजाना चाहिए था मामला, महमूर गंज आकाशवानी के बास सुमवार कुपी सड़क पर जगरा कर रहे युवक युवती को उधर से गुजर रहे बीजेपी के रास्टिय प्रवत्ता नलीन कौहली ने समझा बुझा कर सांत करवाया, नलीन इस वक्त चुनाप्रचार क करने के सिलसिले में बनारस में मौझूद है, वहां आकाशवानी की और से चार है थे कि उन्हें युवक युवती किसी मसले पर जगरा करते हुए दिखे, उन्होंने अपनी गाड़ी रुपवा कर दोनों के पास पहुंचे, उन्हें समझा बुझा कर शांत करवाया, उन्ह जगरा खात्म कराने के बाद वहां आगे बढ़ गए।